प्यारे बच्चों, ऑनलाइन वीडियो के माध्यम से आप सभी अपना विषय पढ़ रहे हैं। भगवती प्रसाद ओझा इंटरमीडिएट कॉलेज की ओर से आप सबों के लिए ऑनलाइन वीडियो भेजे जा रहे हैं। आप सभी मन लगा के पढ़ेंगे। आइए कक्षा छा कक्षा छा के बच्चे ध्यान देंगे। हिंदी विषय पाठ छा, पाठ का नाम है कर्तव्य बोध। हर व्यक्ति को अपने कर्तव्य का बोध होना चाहिए। कर्तव्य ही व्यक्ति को महान बनाता है। आपका कर्तव्य कैसा है, आप अपने कर्तव्य के आधार पर किस तरह से लोगों के साथ व्यवहार करते हैं, ये सारी बातें, ये सारी जिम्मेदारी व्यक्ति पर होनी चाहिए। इसमें, इस पाठ में बच्चों, हर नागरिक अपने काम के लिए एक चाव, श्रम के प्रति श्रद्धा और पेशे के प्रति ईमानदारी हर व्यक्ति को बरतनी चाहिए। अपने पेशे के प्रति, उसका जो व्यवसाय है, उसका जो पेशा है, उसके प्रति ईमानदारी बरतनी चाहिए। ऐसा नहीं कि हम अपना कोई काम, कोई कार्य कर रहे हैं और हम उस कार्य के प्रति ईमानदारी ना बरतें, इससे समाज में या लोगों में किसी प्रकार की बुराई आवे। यही बातें बताने के लिए आइए कर्तव्य बोध नामक पाठ की शुरुआत करते हैं। ज़फ़र मियाँ एक दिलचस्प आदमी हैं, मेरा बहुत लिहाजा करते हैं। जब मैं उनके सैलून में पहुंचा, वे एक आदमी की हजामत बना रहे थे और आरा चलाने वाले दो मजदूर इंतजार में बैठे थे। एक नाई जिसका नाम है ज़फ़र मियाँ, वे बहुत दिलचस्प आदमी हैं, मतलब सभी उनसे लगाव रखते थे, सभी उनसे प्यार से बात करते थे। वो लेखक महोदय का बहुत लिहाजा करते थे, बहुत आदर करते थे, सम्मान करते थे। एक दिन लेखक महोदय ज़फ़र मियाँ के सैलून में पहुंच गए, जहां वो बाल बनाते थे, हेयर सैलून। उन्होंने देखा कि ज़फ़र मियाँ एक ऐसे व्यक्ति का बाल काट रहे हैं। दो व्यक्ति बैठे थे जो आरा चलाने वाले थे, लकड़ी काटने का काम करते थे, मजदूर थे। मेरे दुकान में पहुंचते ही ज़फ़र मियाँ ने उस तरह रख दिया, मेरे लिए कुर्सी बिछाई और बाहर की दुकान से चाय का एक प्याला लाकर मुझे दिया। मैं चाय पीने लगा और ज़फ़र मियाँ हजामत बनाने लग गए।
आओ भगत किया जफर मियाँ ने। ऐसे ही सभी लोगों का करते थे, उनकी दुकान पे जो कोई जाते थे सबका सम्मान करते थे, सबका स्वागत करते थे और नंबर लगाते थे। जो पहले आया उसका पहले नंबर लग जाता था, उसका बाल आदि काटते थे। जो उसके बाद आया उसका बाद में नंबर लगता था। ऐसे ही नियमावली बना के रखे थे। हज हजामत निपटी तो मुझे लगा कि मेरा नंबर है, पर जफर मियाँ ने उन मजदूरों में से एक को बुला लिया और वे उसके बाल काटने लगे। तभी आ गया उसका असिस्टेंट, यानी जो सीनियर नाई होता है, सीनियर नाई का साथी एक सहयोगी होता है, असिस्टेंट, वो आ गया। वह दूसरे मजदूर की हजामत बनाने लग गया। पहले मजदूर की बनाना तो हजामत तो जफर मियाँ खुद ही बना रहे थे, लेकिन जब उसका चेला आ गया जफर मियाँ का, तो वो दूसरे मजदूर को बुला लिया। इनको नहीं बुलाया, लेखक महोदय वहीं बढ़िया बैठे थे, इनको नहीं बुलाया, क्योंकि उसको अपने व्यवसाय के प्रति ईमानदारी बरतनी थी। ऐसा नहीं कि ये सम्मानित व्यक्ति हैं, ये नामी आदमी हैं, इनका मैं पहले काम कर दूं और वो बेचारा मजदूर है, उसका मैं बाद में काम करूं, ऐसी भावना उनके अंदर नहीं थी। आइए आगे पढ़ते हैं। अब मैं बैठा हूं कुर्सी पर और देख रहा हूं कि मियाँ जफर उस मजदूर के बाल काट रहे हैं। मैं मजदूर को देखता और सोचता हूं, यह शायद पाँच सात दिन से नहीं नहाया, बालों में उसके रेत भरी है और बुरादा भी, उसकी गर्दन काली चीकट हो गई है और तो मुंह पर भी धूल है उसके। पर जफर साहब बड़ी लगन से उसके बाल काट रहे हैं, जैसे यह मजदूर नूर जहां का भाई हो। मतलब इतना गंदा मैला वो मजदूर था, फिर भी बड़े चाव से जफर मियाँ उस मजदूर का बाल काट रहे थे, क्योंकि ग्राहक उनके लिए सभी एक समान थे, वो चाहे बड़ा आदमी हो, वो चाहे छोटा आदमी हो, वो उस मजदूर का बड़े चाव से हजामत बना रहे थे, क्योंकि गंदगी भरी थी, गर्दन काली चीकट हो गई थी और उसके बालों में जो लकड़ी का बुरादा काटते काटते उड़ता है वो भर गया था, लेकिन फिर भी उनके उनके भाव में कोई कमी नहीं थी उस मजदूर के प्रति। अब देखिए, ऐसे उसका बाल काट रहे थे जैसे नूर जहां का भाई हो, बहुत ही उनके लिए विशेष हो।
कभी कंघे से नापते हैं, कभी कैंची से, और फिर फुरक फुरक दो चार कैंची मार देते हैं। मैं देख रहा हूँ कि जफर मियाँ बालों में इतने लीन हैं कि उन्हें याद नहीं है कि मैं भी यहाँ बैठा हूँ और उन्हें मेरे भी बाल काटने हैं। वह बालों की कटाई को अपने ज्ञान और कला की कारीगरी की चरम सीमा तक पहुँच पहुँचाना चाहते थे। मजदूर के बालों को भी अपनी कारीगरी का एक बढ़िया सा नुमाइश देना चाहते थे कि भैया भले ही मजदूर है लेकिन इसके भी मैं बाल, जबकि मजदूर है वो, बस यूं ही किसी तरह से उसका बाल काट देते, साधारण बाल काट देते। करना क्या है, किसी नुमाइश में उसको जाना नहीं है। लेकिन फिर भी अपने काम के प्रति इतना तल्लीन थे कि बड़ा मन लगाए थे उसके बालों को काटने में। अब देखिए, उनका ध्यान इस पर नहीं है कि यह मजदूर इस कारीगरी को समझ सकता है। वो तनिक भी नहीं सोचते थे कि हमारी जो कलाकारी, जो कारीगरी हम इसके बालों में दिखा रहे हैं, ये इसको कभी समझेगा। बस बाल कट गए तो कट गए, मजदूर को तो इतना ही समझना है। वे यह भी नहीं सोचते हैं कि मजदूर की स्थिति ऐसी नहीं है कि वह इन बालों को ठीक रख सके। वे यह भी नहीं सोच रहे हैं कि मजदूर हैं, इनकी स्थिति ऐसी नहीं है कि हम बहुत अच्छा काट दे रहे हैं, ये अपने बालों को सजा सके, संजो सके, बहुत अच्छी तरह से रख, रख सके, कंघी आदि कर सके, बड़ा बढ़िया सा जो है उसकी सफाई कर सके। कुछ नहीं। मैं सोच रहा हूँ संभवतः यह मजदूर हजामत के बाद आज नहाएगा और बालों में तेल डाल कंघा करेगा, कल फिर यही धूल और बुरादा भर जाएगा और ये ऐसे ही उलझ जाएंगे जैसे आज उलझे हुए हैं। जैसे आज इन मजदूरों के बाल उलझे हुए हैं और ज़फ़र मियाँ बना रहे हैं, कल फिर मजदूरी पर जाएगा, फिर अपने काम पर जाएगा, फिर इसके बाल ऐसे ही हो जाएंगे जैसे आज दिखाई दे रहे हैं, उलझे हैं, उलझे ही रहेंगे। लेकिन फिर भी वो मन लगा के उनके बालों को काट रहे थे, क्योंकि काम के प्रति श्रद्धा थी, एक अच्छा भाव था। प्यारे बच्चों, आज बस इतना ही पैराग्राफ। अगले पैराग्राफ की ओर अगले दिन हम आपको ले चलेंगे। धन्यवाद।